दोस्तों, स्वागत है सभी का फिर से एक और नए वीडियो में। आज इस वीडियो में आपको NPS वात्सल्य योजना के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। इसको लेकर सरकार के द्वारा और खासतौर से पीएफआरडीए के द्वारा 18 सितंबर 2024 को एक सर्कुलर जारी किया गया है। इस सर्कुलर में पूरी गाइडलाइंस यहाँ पर जारी की गई है NPS वात्सल्य योजना के बारे में। तो उसी के आधार पर आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। ऑथेंटिक जानकारी है, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आपके दोस्तों के साथ में भी शेयर कर सकते हैं, जिससे वो भी इस योजना का फायदा उठा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय वित्त मंत्री जी के द्वारा 18 सितंबर 2024 को NPS वात्सल्य योजना की शुरुआत 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए की गई है। तो इस योजना में बच्चों को कैसे फ़ायदा मिलेगा, कैसे ये योजना बच्चों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। इसके अलावा आपको ये भी बताया जाएगा कि योजना कब तक रहेगी, कैसे आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, कितना आपको पैसा इसमें देना होगा और कितना पैसा बच्चे को इस पर मिलने वाला है, ये सब आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो आइए शुरू कर लेते हैं ये बेहद फायदेमंद और जानकारी मंद वीडियो। तो सबसे पहले यहाँ पर कि एनपीए जो NPS वात्सल्य योजना है ये क्या है, इसके बारे में जानना जरूरी है। तो NPS वात्सल्य योजना पीएफआरडीए की धारा 12 ए और धारा 20 के अंतर्गत nps प्रणाली के तहत शामिल होगी, यानी कि ये एक nps का ही हिस्सा है। यह विशेष रूप से नाबालिगों के लिए एक अंशदायी पेंशन योजना होगी, जिसका उद्देश्य विकसित भारत भारत दो की दृष्टि से पेंशन मुक्त समाज बनाना और बच्चों के सशक्तिकरण को प्रोत्साहित करना है। तो ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है कि जब बच्चा यदि बड़ा हो और उसको पेंशन की दिक्कत ना हो, तो एक पेंशन युक्त समाज बनाना इस स्कीम का मेन मुद्दा है, यानी कि आपके बच्चे को आर्थिक रूप से मजबूत बनाना इस योजना का मेन मुद्दा है। इस योजना को पीएफआरडीए के द्वारा जो भी उसके नियम है उसके द्वारा इसको नियमित किया जाएगा, पीआरडीए के द्वारा इसको मैनेज किया जाएगा। सभी अल्पवयस्क भारतीय नागरिक स्वैच्छिक आधार पर इस योजना में शामिल होने के हकदार हैं, यानी कि जो नाबालिग कैंडिडेट्स हैं वो इस योजना में शामिल हो सकते हैं। डेफिनेशन यहाँ पर दी गई हैं। उसके बाद में शामिल होने के लिए कौन पात्र है वो भी यहाँ पर बताया गया है। तो कोई भी अल्पवयस्क भारतीय नागरिक 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक इस योजना के अंतर्गत खाता खोलने के पात्र होंगे। पीएफआर पीएफआरडीए द्वारा समय समय पर निर्धारित की जाने वाली अन्य कोई कंडीशंस हैं वो भी यहाँ पर लागू रहेंगी, लेकिन फिलहाल कि 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक कोई भी भारतीय नागरिक इस योजना में शामिल हो सकता है।
नेक्स्ट आता है कि इसी स्कीम का परिचालन किस तरीके से किया जाएगा, किस तरीके से लागू किया जाएगा। तो यहाँ पर योजना के अंतर्गत जो अकाउंट है वो अल्पवयस्क के नाम पर खोला जाएगा और ये जो खाता है ये पेरेंट्स के द्वारा खोला जाएगा। कि योजना के अंतर्गत खाता प्राकृतिक या विधिक अभिभावक द्वारा अल्पवयस्क के नाम पर खोला जाएगा, जो यहाँ पर इसका एकमात्र लाभार्थी होगा। यानी कि बच्चे का अकाउंट पेरेंट्स के द्वारा खोला जाएगा और बच्चे के नाम पर ही खोला जाएगा और वो ही इस स्कीम का या फिर इस योजना का एकमात्र बेनिफिशरी होगा। खाते को अभिभावक द्वारा बच्चे के अन्य लाभ के लिए संचालित किया जाएगा जब तक कि वह 18 वर्ष की आयु प्राप्त नहीं कर लेता है। यानी कि 18 वर्ष तक की उम्र होने तक पेरेंट्स के द्वारा ही इस अकाउंट को ऑपरेट किया जाएगा। उसके बाद में अभिभावक पर लागू होने वाले अपने ग्राहक को जानी जानी यानी कि केवाईसी मानदंड समय समय पर पीएफआरडीए द्वारा निर्धारित केवाईसी मानदंडों के अनुसार होंगे, यानी कि 18 वर्ष की आयु तक पेरेंट्स को केवाईसी करवा करवाना पड़ेगा। उसके बाद में जो भी बच्चे हैं या फिर जो बच्चा है उसको केवाईसी करवाना पड़ेगा। उसके बाद में कि खाता खोलने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आते हैं, तो खाता खोलने के लिए जन्म तिथि के प्रमाण पत्र के तौर पर बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र, संबंधित राज्यों के उच्चतर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, आईसीएसई, सीबीएसई द्वारा जारी या स्कूल छोड़ने का प्रमाण पत्र, मार्कशीट और अल्पवयस्क का पासपोर्ट, इसमें से कोई एक आपको चाहिए होगा। और बच्चे के बैंक खाते का विवरण या बच्चे के साथ संयुक्त खाता आवश्यक है। यदि उसके पास में अकाउंट है तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आपको जॉइंट अकाउंट भी खोलना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर यह बताया गया कि भारतीय निवासी का खाता खोलने के लिए अल्पवयस्क के बैंक खाते का अल्पवयस्क के साथ संयुक्त बैंक खाते का विवरण अनिवार्य नहीं है, लेकिन 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर आंशिक आहरण या निकासी के समय यह अनिवार्य होगा। यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि यदि आप किसी भारतीय निवासी का खाता खोलते हैं तो वहाँ पर बच्चे के अकाउंट की आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन 18 साल की उम्र होने के बाद में यदि उस अकाउंट से पैसा निकाला जाता है तो उसके लिए बच्चे के नाम पर अकाउंट होना जरूरी है। इसके अलावा संबंधित सीआरए द्वारा अल्पवयस्क अभिदाता के नाम पर एक विशिष्ट पेंशन सेवानिवृत्ति खाता संख्या यानी कि प्राण जारी किया जाएगा। जैसे कि फिलहाल सभी को प्राण नंबर जारी किया जाता है, उसी तरीके से बच्चे के नाम पर भी एक प्राण नंबर जारी किया जाएगा। 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर अभिदाता का खाता चालू रहेगा और इसे NPS टायर वन खाता सर्व नागरिक मॉडल में स्वयं स्थानांतरित कर दिया जाएगा। यानी कि यदि जैसे बच्चे की उम्र 18 साल हो जाती है तो उस खाते को ऑटोमेटिक रूप से NPS टायर वन खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, यानी कन्वर्ट कर दिया जाएगा।
18 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर वयस्कता प्राप्त करने से तीन महीने के भीतर अभिदाता का एक नया केवाईसी किया जाना चाहिए, जैसा कि पीएफआरडीए द्वारा समय समय पर निर्दिष्ट दिया जाए। नई केवाईसी जमा करने के बाद nps टायर वन खाते में अंशदान की अनुमति दी जाएगी। 18 साल की उम्र होने के बाद में एक बार फिर से आपके बच्चे को केवाईसी कराना होगा। केवाईसी कराने के बाद आपका अकाउंट जो है वो nps टायर वन में बदल जाएगा और बदलने के बाद में आप उसमें और कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, यानी कि ऑन और अंशदान दे सकते हैं। वयस्कता प्राप्त करने पर nps टायर वन खाते में अंतरण पर nps टायर वन सर्वनागरिक मॉडल के अंतर्गत निकास मानदंडों सहित अन्य विशेषताएं और लाभ लागू होंगे। यानी कि उसके बाद में जो nps टायर वन के लिए रूल्स और रेगुलेशंस हैं वो इस खाते के लिए भी लागू हो जाएंगे। उसके बाद में बात आती है यहाँ पर कि खाते में अंशदान किस तरीके से किया जाएगा। तो योजना के अंतर्गत अंशदान अभिभावक द्वारा अथवा अभिदाता द्वारा पीएफआरडीए द्वारा समय समय पर यथा विनिर्दिष्ट विभिन्न प्रकार के अंशदान के माध्यम से किया जा सकता है। न्यूनतम अंशदान एक हज़ार रुपये प्रति वर्ष और अधिकतम अंशदान की कोई सीमा निर्धारित नहीं है। योजना के अंतर्गत नामांकन के लिए प्रारंभिक अंशदान सौ एक हज़ार रुपये है। तो यहाँ पर ये एनुअली एक हज़ार रुपये का कंट्रीब्यूशन आप कर सकते हैं मिनिमम। अधिकतम कंट्रीब्यूशन की कोई सीमा नहीं है। आपकी कैपेसिटी के अनुसार आप जितना कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं वो NPS वात्सल्य योजना में कर सकते हैं। उसके बाद में बात आती है कि यहाँ पर आपसे कितना प्रभार और शुल्क लिया जाएगा। किसी भी समय खाते पर लगाए जाने वाले प्रभार और शुल्क nps सर्व नागरिक मॉडल के अंतर्गत समय समय पर पीएफ पीएफआरडीए द्वारा निर्धारित शुल्क के समान होंगे, यानी कि जो जनरल nps अकाउंट पर जो चार्जेज लगते हैं वो भी इस अकाउंट पर लागू रहेंगे। बात आती है कि आपके खाते में जो अंशदान है उसका निवेश या इन्वेस्टमेंट कहाँ किया जाएगा। तो खाते में किए गए अंशदान का निवेश जिसमें पेंशन निधि का चयन शामिल है, पीएफआरडीए द्वारा समय समय पर निर्धारित nps सर्व नागरिक मॉडल के अंतर्गत उपलब्ध विकल्प विकल्प के समान होगा। यानी कि जो जनरल पब्लिक के लिए ऑप्शन अवेलेबल है उसी में ही आपके पैसे को निवेश किया जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट आता है कि योजना के अंतर्गत वितरण चैनल क्या होंगे। तो यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं। पी बैंक, पहला बैंक है India post, stock broking house और पीएफआरडीए द्वारा विनियम 2018 के अंतर्गत उपस्थित अस्तित्व के रूप में पंजीकृत कोई भी अन्य इकाई सीधे या सेवानिवृत्त सलाहकारों या पेंशन एजेंटों यानी व्यापार प्रतिनिधि, बीमा एजेंट, म्यूचुअल फंड वितरक आदि और उनके द्वारा नियुक्त हैं के माध्यम से योजना के अंतर्गत अभिदाताओं को नामांकित करने के लिए पात्र हैं।
योजना के अंतर्गत नामांकन को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से भी बढ़ाया जाएगा। पीएफआरडीए द्वारा समय समय पर अनुमति प्राप्त कोई अन्य चैनल भी शामिल होंगे, यानी कि जो मौजूदा सिस्टम है उसी को फॉलो करते हुए आपके जो भी पैसे हैं उसको मार्केट में लगाया जाएगा। उसके बाद में कि खाते से आप निकासी और विड्रॉल यानी कि निकासी और प्रत्याहरण कैसे कर सकते हैं। कुछ कंडीशंस यहाँ पर हैं और कुछ मामले हैं जिनमें आप पैसा निकाल सकते हैं कि अभिदाता की शिक्षा यानी कि जो कंट्रीब्यूटर है उसकी एजुकेशन, वे निर्दिष्ट बीमारियों के उपचार, 70 परसेंट से अधिक विकलांगता अथवा विनियमों के अंतर्गत अल्पवयस्क अभिदाता के हित में पीएफआरडीए द्वारा निर्दिष्ट कारणों के लिए अभिभावक को खाता खोलने की तिथि से न्यूनतम तीन वर्ष के बाद अभिदाता के अनुसंधान के 25 फीसदी तक निकास आंशिक रूप से आहरण करने की अनुमति होगी। यानी कि कम से कम तीन साल आपका जो पैसा है वो आप इसमें वो लॉग लॉक इन रहेगा। उसके बाद में तीन साल के बाद में जो कंट्रीब्यूशन है उसका 25 फीसदी पैसा पेरेंट्स के द्वारा निकाला जा सकता है। अभिदाताओं के 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक अधिकतम तीन बार ऐसी सुविधा घोषणा के आधार पर उपलब्ध कराई जाएगी, यानी कि मैक्सिमम तीन बार आप पैसा निकाल सकते हैं जब तक आपका बच्चा 18 साल का होता है उससे पहले। अल्पवयस्क अभिदाता की मृत्यु होने पर संपूर्ण संचित राशि का भुगतान अभिभावक को किया जाएगा। मान लीजिए कि किसी अनहोनी की वजह से कुछ घटना हो जाती है तो जो पूरा पैसा है वो पेरेंट्स को दे दिया जाएगा। खाते में पंजीकृत अभिभावक की मृत्यु होने पर पीएफआरडीए द्वारा समय समय पर निर्दिष्ट किए गए केवाईसी दस्तावेज को जमा करके अल्पवयस्क अभिदाता की ओर से अन्य अभिभावक पंजीकृत किया जाएगा। मान लीजिए कि जो पेरेंट्स है उनके साथ में कुछ अनहोनी हो जाती है तो उस मामलों में भी जो पैसा है या फिर यानी कि किसी दूसरे को नॉमिनी बनाया जाएगा और उसका ऑप्शन भी दिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर कि माता पिता दोनों की मृत्यु के मामले में विधिक रूप से नियुक्त अभिभावक उस खाते में अनुसंधान करने के साथ या उसके बिना भी खाते को जारी रख सकते हैं और अभिदाता द्वारा 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर अभिदाता के पास योजना को जारी रखने या उससे निकासी का विकल्प होगा। यहाँ पर आप नोट करें कि यदि दोनों पेरेंट्स के साथ में कुछ गलत हो जाता है तो बच्चे को उस अकाउंट को 18 साल तक रखना होगा, यानी कि 18 साल की उम्र होने तक रखना होगा, उसके बाद में वो उससे पैसा निकाल सकता है। अभिदाता को 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर निकासी की अनुमति दी जाएगी। ऐसे निकासी पर खाते में उपलब्ध संचित राशि का कम से कम 80 प्रतिशत वार्षिकी की खरीद के लिए उपयोग किया जाएगा और शेष राशि का एक मुश्त भुगतान किया जाएगा।
यदि खाते में उपलब्ध संचित राशि दो लाख पचास हज़ार रुपये या उससे कम है या सूचीबद्ध वार्षिकी सेवा प्रदाताओं से वार्षिकी खरीद पर उपलब्ध नहीं है तो अभिदाता के पास संपूर्ण संचित राशि को निकालने का विकल्प होगा। यहाँ पर बात नोट करने वाली है कि आपके जो पैसा है वो यदि ढाई लाख रुपए से कम है तो 18 साल की आयु होने पर पूरा पैसा एक मुश्त में निकाला जा सकता है। नहीं तो यदि उससे ज़्यादा पैसा है तो उसमें से सिर्फ जो 20 फीसदी पैसा है वो ही आपको निकालने की अनुमति दी जाएगी। बाकी का जो 80 फीसदी पैसा है आपका उसको एन्युटी खरीदने के लिए यूज किया जाएगा और इसी से पेंशन दी जाएगी। योजना के अंतर्गत निकास और आहरण पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण यानी कि पीएफआरडीए विनियम 2015 यथा संशोधित के प्रावधानों द्वारा अभिशासित होगा, यानी कि जो भी पीएफआरडीए के रूल और रेगुलेशन है समय समय पर जारी किए गए वो इसके लिए भी लागू रहेंगे। तो इस तरीके से ये NPS वात्सल्य योजना से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, उम्मीद करते हैं आपको कुछ फायदे की जानकारी मिली होगी, आपके फायदे को कुछ देखने को और सुनने को मिला होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ और चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें हर एक यूजफुल और फ़ायदेमंद जानकारी सबसे पहले देखने के लिए।